ओमिक्रॉन संक्रमण और corona की संभावित तीसरी लहर के रोगियों की बढ़ती संख्या को रोकने के लिए ऑक्सीजन बेड, आई सी you room, बच्चों के लिए अलग वार्ड, ऑक्सीजन की उपलब्धता और सभी सहायक चिकित्सा सुविधाओं से लैस होना चाहिए।
जिले में corona मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए संरक्षक मंत्री ने आज अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, सरकारी मेडिकल कॉलेज और इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज का दौरा किया और कोविड वार्ड बिस्तरों की संख्या, ऑक्सीजन प्लांट का निरीक्षण किया। जनशक्ति आदि कलेक्टर आर विमला, नगर आयुक्त राधाकृष्णन बी, एम्स के महानिदेशक major general doctor Vibha Dutta, medical college की डीन, मेयो के डीन डॉक्टर सुधीर गुप्ता, जिला सर्जन डॉक्टर भावना सोनवणे इस समय पाटुरकर मौजूद थे। दौरे के दौरान अभिभावक मंत्री ने एम्स में कोविड वार्ड, ऑक्सीजन बेड की संख्या, कोविड जांच प्रयोगशाला का निरीक्षण किया। उन्होंने एम्स प्रशासन को ओमिक्रॉन संक्रमण और corona संक्रमण की बढ़ती संख्या को देखते हुए डॉक्टरों के रिक्त पदों को भरने के लिए तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया। वर्तमान में डॉक्टरों के कुल पचास पदों में से तिरालीस पद भरे जा चुके हैं और सात पद खाली हैं। ओमिक्रॉन मरीजों और संदिग्ध कोविड मरीजों के लिए सौ बेड के अलग अलग कोविड वार्ड बनाए गए हैं और चालीस आई सी you bed, पच्चीस वेंटिलेटर, टेस्ट लेबोरेटरीज और अन्य सुविधाएं स्थापित की गई हैं। कोविड मरीजों के लिए एक सौ साठ बिस्तरों वाला वार्ड वर्तमान में चल रहा है और चौथी मंजिल पर तीन सौ चालीस ऑक्सीजन बिस्तरों वाला एक अलग वार्ड बनाया गया है। इसके लिए जिला प्रशासन द्वारा मेडिकल और नर्सिंग स्टाफ उपलब्ध कराया जाएगा। एम्स में गैर कायम मरीजों के लिए अलग से सुविधाएं भी स्थापित की गई हैं। एम्स चार सौ सिलेंडर की क्षमता वाले चार पी एस ए प्लांट बना रहा है, जो तीस किलो वजन के चार सौ अट्ठावन जंबो सिलेंडर ऑक्सीजन मुहैया कराएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ Abhishek Pansi, B C N news, Nagpur.